हेलो फ्रेंट्स, वेल्कम बेक टूए यूटूब चैनल बेंसला स्टडी हाउस आज मैं आप सभी को समझाओ नहीं क्ला है एट चेप्र वैन की एक्सराइज 1.1 का कोश्चन नमबर 2 सो गाइस प्लीज वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं ताके मैं मोटिवेशन में लिए तो आई स्टार्ट करते हैं यह है क्वेशन नमबर 2 राइट दा एडिटिटिव इन्वर्स ऑफ इच ऑप दा फॉलोविंग फतलब इन सबका एडिटिव इन्वर्स एडिटिव इन्वर्स होता है तो जाएगा यानि ये बन जाएगा प्लस का तो इसका अंस ना रहेगा फिर माइनस का six upon five तो गाइस अब मैं आपको समझाओं भी पार्ट फॉर्थ तो गाइस पार्ट फॉर्थ में है ये माइनस का sign है ऊपर हो नीचे हो आपको ये नहीं देखना बस यह minus का है तो इधर यह plus का बन जाएगा 2 upon 9 and यह minus का है 19 upon 6 तो इसका हो जाएगा 19 upon 6 यह minus का है अब plus का हो गया so guys अब मैं आपको समझाने जा रही हूँ question number 3 so guys यह है question number 3 so question number 3 का first part है पहले तो इसमें दिया हुआ है verify that minus x minus x is equals to x4 मतलब minus minus तो plus हो जाता है तो यह verify हो जाएगा तो x की value इसमें दिया हुआ है 11 upon 5 तो हम पूसी साब जी लेगी 11 upon 15 minus minus is equals to 11 upon 15 so guys यह minus minus plus हो जाएगा तो 11 upon 15 and यह 11 upon 15 so LHS is equals to RHS अब मैं आखो बताने जारी हूँ part second so guys part 2 है minus 13 upon 17 so x की जगा हम minus 13 upon 17 ले रहे है तो इधर minus यह हुआ है और उसमें minus दे रखाया पहले से ही तो minus 13 upon 17 is equals to minus 13 upon 17 so इधर यह minus है और इधर भी minus है तो minus minus प्लस हो जाएगा लेकिन इधर minus है तो यह minus कही जाएगा तो minus 13 upon 17 and minus 13 upon 17 so LHS is equals to RHS thank you for watching our videos